मोहल लाल गंच विकासकंड शेत्र के अंतरगत ग्राम पंच्यात राती में एकादश भजरंग क्रिकेट पतियों गिता में कली बाबु खिड़ा वर राती के भीच फाइनल मैच के बाद एकादश भजरंग राती टीम ने पहले टॉस कर पहले पारी खेल कर 194 का लक्षे रखा इसको दूसरी पारी में कली बाबु खिड़ा की टीम ने मिहनत करने के बाद भी नहीं बना सकी 195 रन अंत में कादश भजरंग राती की टीम ने जीत आसल की वहीं ग्रामेडो में कादश भजरंग राती टीम के प्रती हर्शो लास के साथ आतिश बाजी की भाग लेने वाली टीम के निर्देश ग्रामेडो द्वारा तीन विकेट लगा कर लेने पर 101 रुपे का पुरुसकार तीन चकी लगाता लगने पे 101 रुपे का पुरुसकार मैन ओफ दा स्रीज बैटल लंच पैक की विवस्था लिक मैच एक दो एक दो ओवर की होंगे एंपार का निर्णे अंतिम वस सर्वंबाने होगा एंट्रीपीस 1100 रुपे विजेता 51 रुपे आयोजक नरेंद्र शर्मा वीर बहादूर प्रबंदक नवनीत कुमार प्रधान राजेश कुमार डीडी सी रामदीन मास्टर शहा आयोजक शिवा आकाश कुमार इंद्रजीत रोहेत पश्पेंद्र अनुजसानू सुनीट गिर्जा शंकर जितेंद्र कुमार शर्मा सुरेंद्र कुमार शर्मा आदीरे कि मिदे अब करांगे इस घुना मेन्ट में आपका में एक रहा हैं? में क्या है खैपिटन जिबूनिका में है तो इस पाद्टी से क्रिकर्स पार्टी किया नाम है? बजरंगेकादस तो तूना मेंट हो रहा है और आपके और किसे बीच मैच हो रहा है? कल्ली बाबु खेड़ा तो स्कोर कितना था यहां पर हम लोगों ने पहले बैटिंग करते हुए 105 नवेरोनों का स्कोर दिया था जो कि वो लोग चेस नहीं कर पाए और दूसरी पारी जो खेल लही थी इसलिके किने रन बने रहे हैं कि 140 ए 134 अच्छा जो यह जीत हासिल की इसके लिए आप क्या जाहेंगे अपनी पूरी टीम और अपने पूरे राती गाओं के सभी बिप्नियों का एक अधसी जो यह पिकित मैच हो रहा था यहां पर यह आपके पहली बार हो रहा था जी पहली बार हो रहा है अच्छा इससे क बिल्कुल हर साल हम इसी कोशिस के लिए के हम लोग पहली बार शुरुवात किये हैं और चाहते हैं कि हर वर्स टोनामेंट होता रहे और सभी खिलाड़ी आगी आए और सब लोग खेले हमारे साथ देखिए यहां पर ग्राम पज्जार रातीस है अच्छी बताइए कि यहां कि दो प्वर्स अब सब्सक्राइब आपके वहां जो नौय उखेल लोगों के लिए तोनामेंट का इंद्राम किया गया इस्वार पहली बार किया गया जी नहीं अच्छा हुआ है इससे आपको क्या लगा इस बार टूनमेंट हुआ है इसे आपको क्या अंदाजा लगा है कि क्या होना कैसे ग्राउंड और बनना चाहिए ya तो नहीं कि इसके बाद एक साल और यहां पाफी हुआ है यहाँ पर लोगों में क्या उत्हृता मिली आपको और मै है यह क्या तोर्णमेंट हर साल जारी दिखना चाहें है अच्छी यह बताएए क्या पील कुछ अपील करना चाहेंगे ने बहुत अच्छा रहा हमारा टौनमेंट तो यहां पर दरसक भी बहुत मौझूद थे और जैसे आप कमेंट कर रहे थे बहुत अच्छी कमेंट कर रहे थे तो दोनों टीम जैसे खेल रही थी तो दोनों टीम खेल रही थी तो आपको क्या महसूस हो रहा था महसूस हो रहा था कि जो अच्छा खेलेगा वही इस टोनमेंट का बिजेता होगा तो जहां तक बता देंक बजरंगे का दस राती ने अच्छा पहले ओपन किये सलामी बल्लेबाद देखे गए अच्छा खेले हैं 194 का लच्छी बनाई और 195 दिया था जीत दिये लेकिन शुरुआद में बाबु खिड़ा के भी प्लेर अच्छा खेले हैं लेकिन थोड़ा बहुत देखनें को मिला कि एक तरीके से जिम्मेदारी वाला कोई प्लेर नहीं खेला आपकी बहुत में हमने देखा कि जो बहुत सारे युवा हैं लड़के उनमें बहुत बड़ा होसला एक बढ़ा हुआ है कि हमारे वहां जो ग्राम पंजेग राती में तो इससे क्या लोगों में उसक्ता और बढ़ेगी जी बिरुकुल क्योंकि हमारे ग्राम प्रधान नौनित कुमार जो युवा है खुद ही और वो चाहते हैं कि हमारे जितने युवा पीढ़ी पनप रही है यह अच्छा खेले अगर हम टोनामेंट कराएंगे तो बच्चे देखेंगे तो प्रतिभासाली रहेंगे तो यही हमारा लोगों का उद्देश से है कि आगे चलकर इससे बड़ा टोनामेंट हमारी ग्राम प्रतायत राती में हो जिससे जो है ग्रामलियों में और बच्चों में उसाह बढ़े और एक जानकारी होगी क्रिकेट खेल जो भी अभी फिलाल भी हम लोगों का फ्रॉबाल का फ्रतियोक्ता रखी जाएगी तुव भी to खेल फिलाल एक टोनामनेंट समाफ़ हुआ है सफ़र टोनामनेंट दुआ है